Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 5 अप्रैल 2021 और देख लेते हैं Indian Express के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं एडिटोरियल और आइडिया पेज से। फर्स्ट आर्टिकल है कमीशन एंड ओमिशन। इस आर्टिकल में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा जो एक्शंस लिए गए हैं अभी जो इलेक्शन बाउंड स्टेट्स है वहाँ पर, इनमें पर्टिकुलरली बात की जा रही है इस आर्टिकल में वेस्ट बंगाल एंड असम में, ठीक है। तो उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने जो कुछ भी कदम उठाए हैं उनमें से एक एक इम्पोर्टेंट कदम तो ये कि जो असम के बीजेपी लीडर की गाड़ी में जो ईवीएम मशीन मिली, तो उसके चलते ईवीएम मशीन का एक तरीके से पॉलिटिशियन की गाड़ी में मिलना, ये बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग बात थी। तो जो भी ऑफिस ऑफिसर्स इन्वॉल्व थे उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सस्पेंड कर दिया। ये तो बहुत ही अच्छा कदम है क्योंकि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बिल्कुल भी अनफेयर मैनर में इलेक्शन कंडक्ट करवाने के लिए जाना ही नहीं जाता, फेयर मैनर में कंडक्ट करवाया जाता है इलेक्शन हमारे यहाँ पर। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो असम में जो हिमंत बिस्वा शर्मा है बीजेपी के लीडर, उनके जो स्टेटमेंट्स आए हैं अपने ऑपोजिशन पार्टी के जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनके लिए, तो उसको लेकर के पहले इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने उन पर 48 घंटे का बैन लगाया था और अब उसको रिड्यूस करके केवल 24 आवर्स का कर दिया। तो बोले इस तरीके से अपने खुद के ही डिसीजंस को रिपील करना या रिवर्ट करना, ये अपने आप में बहुत बड़ा सवाल है। और साथ में जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपनी तरफ से जो स्टेटमेंट दिए वो भी इतने ज़्यादा कोई सॉलिड या स्ट्रॉन्ग नहीं है। तो यहाँ पर बताया जाता है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को अपने जो काम, जिस फर्मनेस, जिस फेयरनेस और जिस इंडिपेंडेंट बिहेवियर के लिए जाना जाता है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को उसी के लिए काम करने की ज़रूरत है। तो इस आर्टिकल में इतना ही था, Discussion करने लायक कुछ और है नहीं, नहीं देखेंगे। दूसरा आपके सामने आर्टिकल है on fuel price crude fact. इसमें सुशील कुमार मोदी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है जो कि बिहार के डेप्यूटी सीएम है। उन्होंने ये बताया, बोले जीएसटी के अंडर में लाना ही केवल एक सोल्यूशन नहीं रहेगा फ्यूल प्राइस को कंट्रोल करना है तो इसके लिए जो स्टेट्स और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो रेवेन्यू कलेक्शन होती है ना, जो टैक्सेशन सिस्टम लेवी जो लगती है, उसको रिड्यूस करने की ज़रूरत है। तो जानेंगे इस आर्टिकल में एक एक मतलब थ्रेड बाय थ्रेड डिटेल हमें पता पड़ेगी इस आर्टिकल के थ्रू कि क्रूड ऑयल की प्राइस कैसे राइज हो रही है और क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं उनके पीछे। इसके अलावा हम दूसरा आर्टिकल देख सकते हैं। देखो यहाँ पे नॉट मेकिंग द कट, यहाँ पर आर्टिकल में बताया जा रहा है कि स्मॉल सेविंग स्कीम्स के लिए अभी वेंसडे को तो सरकार ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ये कहा कि हम इंटरेस्ट रेट्स को रिड्यूस करेंगे और 12 घंटे के अंदर अंदर ही उस ऑर्डर को कैंसिल कर दिया। तो एक तरीके से स्मॉल सेविंग स्कीम्स का ये जो प्राइस सॉरी इंटरेस्ट रेट जो हाई है उसको रिड्यूस करने का जो ऑर्डर है, बोला वो पॉलिटिकली इंक्लाइंड है, क्योंकि वेस्ट बंगाल में इलेक्शन चल रहे हैं और वेस्ट बंगाल के जो लोग हैं वो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते हैं स्मॉल सेविंग स्कीम्स में, तो इसके चलते ये रिडक्शन करना। साथ में स्मॉल सेविंग स्कीम्स की अगर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है तो उस इंटरेस्ट रेट का बाकी ओवरऑल इकोनॉमी पे क्या असर पड़ता है वो भी जानेंगे। तो एक आर्टिकल ये हम देखने वाले हैं। इसके अलावा तीसरा आर्टिकल हम देखेंगे होम एंड द वर्ल्ड. इस आर्टिकल में बताया जा रहा है, मुद्दा तो हम ऑलरेडी जानते हैं कि जो तमिलनाडु, केरला, यहाँ पर जो इलेक्शन हो रहे हैं या और बाकी जो दूसरे जो स्टेट बाउंड इलेक्शन बाउंड जो स्टेट्स हैं, तो टोटल चार स्टेट और यूटीज़ में इलेक्शन हो रहे हैं अभी, ठीक है। तो इनमें एक चीज़ आ रही है क्लियर कि जो वुमेन घर पे काम करती है, होम मेकर्स हैं, उनको सैलरी दी जाए, उनको वेजेस दिए जाएं। बोले उसको रिकॉग्नाइज करना तो ठीक है, बट उसके पीछे कारण है, उन कारणों को भी तो रिकॉग्नाइज करो आप। उसके बाद में रूट को पहले आइडेंटिफाई करो, रूट कॉज क्या है, फिर उसके बाद में आप सिम्टम्स पे काम करना शुरू करो, तो ज़्यादा लॉन्ग टर्म में हम सक्सेसफुल हो पाएंगे। तो ये तीन आर्टिकल है, आइडिया पेज पे एक भी आर्टिकल काम का नहीं है जिसे आज हम डिस्कस करेंगे। एक आर्टिकल आया है ये वाला एफ यू गुडमैन, इसमें जीवी रामकृष्णा, ठीक है, ये सेक्रेटरी ऑफ पेट्रोलियम मिनिस्ट्री रह चुके हैं, तो इनके ऊपर आर्टिकल, इनको ट्रिब्यूट पे कर रहे हैं विक्रम एस मेहता। तो अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं कि पेट्रोलियम मिनिस्ट्री के अंडर में जब ये सेक्रेटरी थे तो इनका काम करने का क्या तरीका था वो सारा। तो आप एक सिविल सर्वेंट के तौर पे अगर पढ़ना चाहो तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देख सकते हो। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इतना कुछ काम का लगा नहीं है, क्योंकि काम कैसे किए जाते हैं, डिसीजन कैसे लिए जाते हैं, वो decision making point of view से यहाँ पर आपकी बहुत हेल्प कर सकता है ये आर्टिकल। तो एक बार ज़रूर पढ़ना आप इस आर्टिकल को। इसके अलावा ये तमिलनाडु की राजनीति है, नहीं डिस्कस करेंगे। और नीचे ये जो यूनिवर्सिटीज़ की इंडिपेंडेंस के लिए फ्री स्पीच की बात की जा रही है, उससे रिलेटेड आर्टिकल है। इससे रिलेटेड हमने दो आर्टिकल्स ऑलरेडी डिस्कस किए हैं प्रीवियस वीडियोज़ में, तो आज हम ये नहीं देखेंगे। ओके, अब देख लेते हैं इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को डिटेल में। फर्स्ट आर्टिकल है नॉट मेकिंग द कट. इस आर्टिकल को आप GS paper three general studies IAS mains, UPSC IAS mains, GS paper three से कनेक्ट कर सकते हो, जिसमें इकोनॉमी से रिलेटेड जो टॉपिक्स है वहाँ पर आप इसको एसोसिएट कर पाओगे। देखो, पिछले हफ्ते वेंसडे को अगर देखें तो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने अनाउंस किया कि जो स्मॉल सेविंग स्कीम्स हैं, ठीक है, कौन कौन सी स्मॉल सेविंग स्कीम्स इसमें मेजरली आप देखोगे, जैसे पीपीएफ अकाउंट आप खुलाते हो, पब्लिक प्रोविडेंट फंड हो गया, या फिर आप नेशनल सेविंग स्कीम्स में इन्वेस्ट करते हो, या फिर जो अभी शुरू किया था सुकन्या समृद्धि योजना, ऐसे बहुत सारी स्कीम्स चल रही हैं जिनमें इंटरेस्ट रेट रिड्यूस करने की बात की थी 40 से 110 बेसिस पॉइंट, मतलब 0.4 से लेकर के 1.1% तक इंटरेस्ट रेट को रिड्यूस करने की बात की थी डिफरेंट स्मॉल सेविंग स्कीम्स में जो अप्रैल जून क्वार्टर है उसमें। बट आप देखोगे जैसे ही थोड़ा सा आभास हुआ गवर्नमेंट को कि अभी जो वेस्ट बंगाल में इलेक्शन चल रहे हैं, असम में इलेक्शन चल रहे हैं, तो वो पॉलिटिकल जब एक बाउंड आना शुरू हो गया ना, तो उसके चलते फिर बाद में गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से ये जो ऑर्डर निकाले थे ये ऑर्डर्स को कैंसिल कर दिया। ठीक है, तो इसी चीज़ को लेकर के ये आर्टिकल बताया हुआ है कि 12 घंटे के अंदर अंदर ये रोल बैक कर लेना, ये अपने आप में कहीं ना कहीं एक चीज़ अनफ्लैटरिंग है। अनफ्लैटरिंग का मतलब होता है कि एक तरीके से अनएक्सेप्टेबल या फिर अनजस्टिफाइबल मैनर में ये स्टेप लिया गया है, या फिर आप कह सकते हो अनफेवरेबल मैनर में ये कदम उठाया गया है अगर overall economy point of view से देखा जाए तो। पहली बात तो ये कि देखो पॉलिटिकल कंपल्शन के चलते ये काम किया है कि स्मॉल सेविंग स्कीम्स में वेस्ट बंगाल से बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट आता है, तो इसके चलते क्या हो गया कि अगर हम इंटरेस्ट रेट ज़्यादा नहीं देंगे तो फिर बाद में चुनाव जीतने के चांसेस कम रहेंगे। देखो वेस्ट बंगाल में अगर इलेक्शंस की बात करें तो उधर बीजेपी और जो तृणमूल कांग्रेस है उनके बीच में बता रहे हैं एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि बोला कंपटीशन चल रहा है, तो उसके चलते एक भी मौका कोई भी पार्टी नहीं छोड़ रही है। तो एक तरफ तो है टीएमसी जो कि इनकम्बेंट पार्टी है कहाँ की, वेस्ट बंगाल में, मतलब वहाँ पर रूलिंग पार्टी है, और दूसरी तरफ है बीजेपी जो कि इनकम्बेंट पार्टी है कहाँ पे, सेंट्रल गवर्नमेंट में। बोले इनमें ज़्यादा वो कॉम्पिटिशन चल रहा है। तो बेसिकली अगर इंटरेस्ट रेट्स की अगर बात करें हम स्मॉल सेविंग स्कीम्स की, तो अगर इनके अलाइनमेंट जो ब्रॉडर इकोनॉमी में जो हमारी पॉलिसी रेट्स चल रही है, जैसे रेपो रेट हो गई, रिवर्स रेपो रेट हो गई, बैंक रेट हो गई, जो कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी जब भी मीटिंग होती है तो डिसाइड किया जाता है उसमें कि कितनी इंटरेस्ट रेट हमें रखनी है। तो एक तो वो इंटरेस्ट रेट हो गई जो मॉनेटरी पॉलिसी अपनी तरफ से डिसाइड कर रही है, जिसको हम पॉलिसी पॉलिसी रेट बोलते बोलते हैं, ठीक है। दूसरी तरफ ये स्मॉल सेविंग स्कीम्स पे जो इंटरेस्ट रेट है वो गवर्नमेंट अनाउंस करती है। तो दोनों में अगर थोड़ा बहुत भी गैप होता है ना, तो अगर स्मॉल सेविंग स्कीम में अगर ज़्यादा इंटरेस्ट रेट मिलेगी तो लोग इन्वेस्ट किस में करेंगे, स्मॉल सेविंग स्कीम में। तो आप एक चीज़ बताओ कि इकोनॉमी में फिर प्रॉपरली जो मॉनेटरी पॉलिसी ने जो टारगेट रखा है अपनी जो इंटरेस्ट रेट को फिक्स करने का, वो फिर कैसे प्रॉपरली काम कर पाएगा। तो यहाँ पर तो मार्केट एक है, कुछ चीज़ों को रेगुलेट कर रही है गवर्नमेंट और कुछ चीज़ों को रेगुलेट किया जा रहा है आरबीआई के थ्रू। तो इन दोनों में अगर इंटरेस्ट रेट गवर्नमेंट वाली स्कीम्स में ज़्यादा मिल रहा है तो आप बताओ किस तरफ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा जाएगा, गवर्नमेंट की तरफ जाएगा कि नहीं। अब इधर आरबीआई ने जो इंटरेस्ट रेट फिक्स कर रखी है वो काम की जाएगी कहाँ पर, जो बैंक्स होंगे, जो कॉमर्शियल बैंक्स हैं। अब कॉमर्शियल बैंक जो अपनी खुद की सेविंग अकाउंट है उन पर कितना इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं, 2.35, कोई 3% दे रहा है, इससे ज़्यादा कोई इंटरेस्ट रेट दे नहीं पा रहा है। तो उसके चलते क्या हो रहा है, बैंकों के पास में पैसे की कमी, बैंकों के पास में पैसे का सर्कुलेशन कम हो रहा है। तो इसके चलते कहीं ना कहीं जो हमारी पूरी मॉनेट इकोनॉमी है ना, उसमें कहीं ना कहीं बहुत सारे जर्क्स आने शुरू हो जाते हैं। तो एक तो पब्लिक सेक्टर बैंक्स जो हैं वो देखो रिटेल टर्म डिपॉजिट पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है कि हाँ हमारे जैसे जो मिडिल क्लास के या लोअर मिडिल क्लास के लोग जो हैं वो पैसे डिपॉजिट कराएं, उसके बेसिस पे वो फिर काम करें। अब उसके कंपटीशन में चलती रहती है अल्टरनेटिव सेविंग स्कीम्स, जैसे कि स्मॉल सेविंग स्कीम का हमने दिया, तो आप बताओ किसकी तरफ ज़्यादा झुकाव रहेगा, स्मॉल सेविंग स्कीम। तो इस तरीके से पब्लिक सेक्टर बैंक तो ऑलरेडी एनपीएस का सामना कर रहे हैं, पैसे की कमी है, तो ये एक और क्राइसिस का काम हुआ कि नहीं।
2020-21 की अगर अपन बात करें ना तो जो इंटरेस्ट रेट और ये जो स्मॉल सेविंग इंटरेस्ट रेट है इनके बीच में बहुत गजब का मतलब आप देखोगे बहुत ज़्यादा गैप देखने को मिला। और ओवरऑल आप देखोगे ना तो पॉइंट एट एट परसेंट से लेकर के 2.03% तक का डिफरेंस है इंटरेस्ट रेट में स्मॉल सेविंग स्कीम्स के, और दूसरी तरफ आप देखोगे जो बैंक्स इंटरेस्ट रेट जो प्रोवाइड करते हैं उनके बीच में। तो ये कहीं ना कहीं इकोनॉमी को डिस्टेबलाइज करती है या फिर जो भी फार्मूलाज पे काम किया जाता है वो फार्मूला सक्सेसफुल नहीं हो पाते। फिर दूसरी तरफ अगर हम देखें कि गवर्नमेंट के पास में, गवर्नमेंट हमेशा डेफिसिट रिटर्न होती है क्योंकि गवर्नमेंट के पास में आमदनी तो कम रहती है और खर्चा ज़्यादा रहता है, ठीक है। और रही सही में जो आप देखोगे जो ये एक तरीके पॉपुलिज्म चलता रहता है ना कि हाँ वोटर वोट अकाउंट को ज़्यादा बढ़ाने के चक्कर में ज़्यादा से ज़्यादा पैसा खर्च करने की कोशिश करती है जो भी रूलिंग पार्टी होती है गवर्नमेंट में। तो आप देखोगे कि सरकार के पास में पैसे की कमी है। दूसरी तरफ आप देखोगे सरकार ही इंटरेस्ट रेट पे रेट पे करती है इन पे जो भी स्मॉल स्कीम्स है उस पर, तो सरकार पर तो फिर ये लोड लगातार बढ़ता चला जाता है। पर दूसरी तरफ अगर देखें तो सरकार को फिर अगर पैसे की कमी रहती है तो सरकार को उधार लेना पड़ता है, और उधारी के लिए कॉमर्शियल बैंक्स की बजाय सरकार किस पर रिलाई करती है, इन स्मॉल सेविंग स्कीम्स पे, जिनमें लगभग 2021-22 के जो अभी ये एस्टिमेटेड जो अभी अब बोल रहे हो ना फाइनेंशियल ईयर अभी स्टार्ट हो गया है एक अप्रैल से, तो अराउंड 3.91 लाख करोड़ रुपीस का कलेक्शन सरकार के पास में जाएगा, जिस पर सरकार इंटरेस्ट रेट भी पे करेगी। तो बेसिकली पॉइंट यहाँ पे आ गया कि सरकार को हाई इंटरेस्ट रेट देना भी तो इनके ऊपर, सरकार के ऊपर ऑब्लिगेशन है कि नहीं। तो सरकार को इस चीज़ पर भी ध्यान रखना चाहिए कि मार्केट रेट क्या है, उसी के हिसाब से स्मॉल सेविंग स्कीम्स की जो इंटरेस्ट रेट है वो फिक्स किया जाए। देखो अभी फ़िलहाल तो इलेक्शन का असर है, तो इलेक्शन एक बार ख़त्म हो जाए तो उसके बाद में देखते हैं कि क्या पॉलिटिकल कंपल्शन निकल के आता है, क्या सरकार की सोच रहती है कि जिससे कि एक साउंड इकोनॉमिक पॉलिसी बनाई जा सके। ठीक है, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। Next article on fuel price crude crude fact. Article लिखा है सुशील कुमार मोदी ने। देखो ग्लोबल क्रूड ऑयल के प्राइसेस हैं अगस्त 2020 से लेकर अभी तक देखें तो लगातार बढ़ती चली जा रही है, और इसमें मेन कारण क्या है, डिमांड का राइज होना पेट्रोल और डीजल की। अच्छा, एक चीज़ और कि इसमें वजह क्या हुई कि एक तो क्या हो गया, देखो वैक्सीनेशन ड्राइव अभी ज़बरदस्त तरीके से चल रही है। दूसरे जो इंटरनेशनल इंटरनेशनली डिफरेंट कंट्रीज़ में या इंक्लूडिंग इंडिया हमने देखा कि बहुत सारा लॉकडाउन के केसेस देखे गए थे, लॉकडाउन अप्लाई किया गया था एग्जीक्यूटिव्स के द्वारा, तो वो भी चीज़ें अब क्या हो गई, धीरे धीरे हटा ली गई है। तो इससे क्या हो गया कि फिर से क्रूड ऑयल की डिमांड बढ़नी शुरू हो गई। तो हमारे यहाँ पर अब डिमांड होने लग गई है कि बोला क्रूड ऑयल को अब या पेट्रोलियम या फिर पेट्रोल और डीजल को जीएसटी एम्बिट में लेकर के आ जाओ, जो गुड्स एंड सर्विस टैक्स है उसके अंडर में लेकर के आ जाओ। तो राइटर यहाँ पर इसको एक ह्यूज मिसनॉमर बोल रहे हैं, बोले इसमें कोई भी बेस, बेस वाली स्टडी नहीं है। अगर रियल में अगर थोड़ा सा स्टडी करें तो जीएसटी में लाने के बावजूद भी अगर गवर्नमेंट जो है वो अपने खुद के शेयर्स को रिड्यूस नहीं करेगी, टैक्सेशन रेट को रिड्यूस नहीं करेगी, तो कोई तब भी जीएसटी के अंडर आने के बावजूद भी पेट्रोल और डीजल के दाम कम नहीं होने वाले हैं। अगर जीएसटी की मैक्सिमम रेट हम देखें तो वो अभी कितनी चल रही है, 28%। तो जीएसटी एक डिसीजन जब भी लिया जाएगा जीएसटी के ऊपर, वो लिया जाएगा जीएसटी काउंसिल के द्वारा। अब जीएसटी काउंसिल जैसे कि आर्टिकल 279 ए, इसके अंडर में हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंडर में एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ये, ठीक है, आप ध्यान रखना, एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है आर्टिकल 279 ए के अंडर में, ठीक है। तो आप देखोगे कि जीएसटी काउंसिल जब फाइनलाइज करेगी तो उसके बाद में फिर डिसाइड होगा कि वाकई में जीएसटी के अंडर में आएगा या नहीं आएगा। बेसिकली अगर करंट सिनेरियो की बात करें तो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट्स जो हैं वो कहीं ना कहीं इन प्रोडक्ट्स को अपने चंगुल से बाहर नहीं निकलने देना चाहती है, क्योंकि इस प्रोडक्ट की सेल से ही इन दोनों को बहुत ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्शन होता है। तो अगर स्टेट और सेंटर्स की हम बात करें तो दोनों मिलकर के लगभग 5.5 लाख करोड़ रुपए तक की रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं पेट्रोल और डीजल दोनों से मिलाकर के करंट फिस्कल ईयर, मतलब हो गया ये आप मानो 2020-21 का जो फिस्कल ईयर है इसमें 5.5 लाख करोड़ रुपए तक सरकारों ने कमाए हैं, इससे रेवेन्यू कलेक्शन हुआ है। तो अगर प्राइसेस को रिड्यूस करना है तो केवल जीएसटी में ले जाना is not a solution. Solution क्या है कि स्टेट गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट दोनों मिलकर के जो वाइड स्प्रेड टैक्सेशन की जो रिजीम है उस टैक्स रेट को रिड्यूस किया जाए या टैक्सेशन के जो अलग-अलग नॉर्म्स हैं उनको रिड्यूस किया जाए। तो ओवरऑल देखें ना कि यूनियन और स्टेट गवर्नमेंट दोनों मिलकर के जो लेवी लगाती है, जो टैक्सेशन लगाती है, तो पेट्रोल की प्राइस में जितना होता है ना उसमें 55% हिस्सा तो भाई केवल और केवल यूनियन गवर्नमेंट अप्लाई करती है, 52% सॉरी 55% तो केवल टैक्सेशन है। सिमिलरली डीजल की अगर बात करो तो वो भी 52% तक टैक्सेशन के तौर पे कलेक्ट किया जाता है स्टेट और यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा। तो ओवरऑल आप देखोगे दोनों की प्राइस मिलकर के कितनी हो जाती है, 135% तो प्राइस राइज हो जाती है किसकी, पेट्रोल की, और 116% प्राइस राइज हो जाती है किसकी, डीजल की। तो इनसे क्या हो गया, सरकारों को बहुत ज़्यादा रेवेन्यू इकट्ठा होता है और उस रेवेन्यू को लॉस करना बहुत, मतलब माइनस करना सेंटर और स्टेट के लिए इतना जल्दी पॉसिबल नहीं होगा। तो वही, और रही सही में हमें भी पता है कि जीएसटी कलेक्शन तो वैसे ही कम हो रहा है, सरकार के पास रेवेन्यू वैसे ही कम है, लोग टैक्स वैसे ही बहुत कम देने लग गए हैं, क्योंकि अभी जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ है वो बिल्कुल हॉल्टेड है, बिल्कुल रुकी पड़ी है। तो उसके चलते ये कदम उठाने अभी आसान भी नहीं है। अच्छा, दूसरी तरफ अगर देखें कि पेट्रोल और डीजल पे कौन-कौन से टैक्सेस लगते हैं वो थोड़ा समझें तो आप देखोगे बेसिक एक्साइज ड्यूटी लगती है पेट्रोल पे एक पॉइंट चालीस रुपया पर लीटर के हिसाब से और डीजल पे एक पॉइंट आठ जीरो पर लीटर के हिसाब से। सिमिलरली ग्यारह रुपये पर लीटर के हिसाब से पेट्रोल पे और अठारह रुपये पर लीटर के हिसाब से स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी लगती है। एक्साइज ड्यूटी तो ये ऊपर वाली थी और ये ऊपर नीचे वाली हो गई क्या, स्पेशल एक्साइज ड्यूटी। इसके अलावा जो दोनों स्टेट, दोनों के अंदर जो डिविजिबल पूल टैक्सेशन की बात करें कि हाँ कॉमन टैक्सेशन लगेगा और फिर बाद में डिवाइड किया जाएगा सेंटर और स्टेट के बीच में, तो वो लगभग लगभग 42% तक अप्लाई हो जाता है, जिसका अमाउंट आप टोटल देखोगे तो बावन हज़ार करोड़ रुपए हो जाता है जो कि स्टेट्स को मिल जाता है। आप देखो 42% का हिस्सा, 42% जो लगा टैक्सेशन, उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा जो कि लगभग बावन हज़ार करोड़ रुपए होता है वो स्टेट्स में डिवाइड होता है। तो स्टेट्स इतने बड़े अमाउंट को कैसे लूज़ करेंगे। अच्छा, रिमेनिंग जो बचा हुआ पोर्शन और है टैक्सेशन का, अभी टैक्सेशन खत्म नहीं हुआ है। एक तो लगता है रोड एंड इंफ्रास्ट्रक्चर सेस के नाम से अठारह परसेंट, अठारह रुपये पर लीटर के हिसाब से, और एक लगता है agriculture infrastructure and development cess के नाम से चार रुपये पर लीटर के हिसाब से। अब आप एक चीज़ बताओ, इतना रुपया अगर टैक्सेशन के तौर पे ही लगाया जाएगा तो फिर बाद में ये स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों जल्दी से इस चीज़ को छोड़ेंगी, क्योंकि बहुत बड़ा आमदनी का एक तरीका है और ये बिल्कुल अश्योर्ड है, क्योंकि पेट्रोलियम का ये जो पेट्रोल और डीजल का कंजम्पशन है ना, ये बिल्कुल भी कम नहीं है, ये कंजम्पशन कंटिन्यू बना हुआ है। तो इस चीज़ को लेकर के ये जो सेस लगाए जा रहे हैं ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट के हाथ में जा रहे हैं। तो देख लो आप, अट्ठारह रुपये का मतलब सीधा का सीधा एक लीटर के ऊपर अठारह रुपये सीधे के सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट के अकाउंट में जा रहे हैं। ऐसे ही ढाई रुपये और चार रुपये के हिसाब से पर लीटर के हिसाब से पेट्रोल और डीजल का रुपया है वो सीधा का सीधा एग्रीकल्चर और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट सेस के नाम पे सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में जा रहा है। तो ये रोड एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के नाम पे जो सेस लगाया जा रहा है तो उसको क्यों लूज करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट, तो उसको कट करने की ज़रूरत है। ठीक है, देखो ये हैवी टैक्सेशन ही बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट एक फैक्टर है जिसकी वजह से जो प्राइस है वो लगातार राइज होती चली जा रही है क्रूड ऑयल की। देखो डिमांड एंड सप्लाई का तो इशू है ही कि इंटरनेशनली प्रोडक्शन जो है क्रूड ऑयल का वो कम कर दिया, पर रही सही में हमारे यहाँ पर टैक्सेशन भी बहुत ज़्यादा है, उसको भी रिव्यू करने की ज़रूरत है। आप देखोगे पेट्रोलियम एक लोता एक ऐसा प्रोडक्ट है पेट्रोल और डीजल जहाँ से सरकार को एक अश्योर्ड रेवेन्यू कलेक्शन मिलता ही रहता है, और बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन कहाँ से आता है, वो दिया जाता है पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स। जैसे आप देखते हो एच पी सी एल हो गई, ऑयल इंडिया लिमिटेड हो गई, ये क्या कौन सी कंपनियां हैं, ये सारी की सारी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग मतलब सरकारी कंपनियां हैं, तो वो रेवेन्यू का कलेक्शन करती है इसके बेसिस पे और सरकार को फिर पैसा ऐसे कैसे दिया जाता है। देखो फ्यूल फ्यूल ऑयल की बात कर लो या डिमेरिट गुड्स, जो भी लग्जरी गुड्स हैं वो, या फिर जो मतलब नुकसानदायक है, लग्जरी नहीं नुकसानदायक गुड्स, या फिर लिकर की बात कर लो, शराब की, इनको अभी तक हमारे जीएसटी काउंसिल ने अप्रूवल नहीं दिया है कि इनको इसमें जीएसटी एम्बिट में लाया जाए, जीएसटी टैक्सेशन के अंडर में लाया जाए। बट एक बार जीएसटी टैक्सेशन के अंडर में लाया जाए तो वहाँ पर भी हमें दो रिजीम्स का सामना करना पड़ेगा। एक तो होता है क्रेडिट अवेल होने वाला और एक होता है नॉन क्रेडिटेबल अमाउंट। क्रेडिट का मतलब हो गया जीएसटी के अंडर में कि मान लो एक प्रोडक्ट है, इसका ए, इसका प्रोडक्शन फैक्ट्री में हो गया, तो उस प्रोडक्ट प्रोडक्शन वाले इस ए प्रोडक्ट पे जैसे ही फैक्ट्री लेवल पे जो टैक्स लगेगा उस टैक्स उस टैक्स को आप कंसिडर करो, फिर ए प्रोडक्ट चला जाएगा किसी होलसेलर के पास में, होलसेलर को भी कुछ टैक्स देना पड़ेगा। तो यहाँ पर ये जो टैक्स ऑलरेडी फैक्ट्री ने पे कर दिया है ना, इस टैक्सेशन का फ़ायदा यहाँ पर इस होलसेलर को मिलेगा। कारण कि यहाँ पर अगर फिर से वही टैक्स रिपीट हो गया तो डबल टैक्सेशन हुआ कि नहीं, तो डबल टैक्सेशन को अवॉइड करने के लिए ये टैक्स क्रेडिट की फैसिलिटी अवेल कराई हुई है किसमें, जीएसटी में, ठीक है। तो ये जो फ़ायदा मिल सकता है कुछ पार्ट को, और कुछ पार्ट जैसे अलग अलग हमने देखे ना कि अलग अलग सेगमेंट है, अलग अलग तरीके से टैक्सेशन लगा रखा है, कभी सेस लगाया, कभी एक्साइज ड्यूटी, कभी एडिशनल एक्साइज ड्यूटी ये लगा रखी है। तो वहाँ पर जो वैल्यू चेन है ना क्रूड ऑयल की, वहाँ पर अलग अलग सेगमेंट में एक क्रेडिट वाला एक सेक्शन होगा तो एक नॉन क्रेडिट वाला सेक्शन होगा, तो वहाँ पर हमें थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है। इससे कि जो नॉन क्रेडिटेबल अमाउंट पोर्शन रहेगा ना वैल्यू चेन का, टोटल क्रूड ऑयल से फिर पेट्रोल डीजल में कन्वर्ट होने तक का, तो जो पोर्शन नॉन क्रेडिटेबल रहेगा उसको जीएसटी से बाहर रखना पड़ेगा। तो इसका मतलब क्या हो गया, जीएसटी भी अप्लाई हो गया और जीएसटी के अलावा दूसरे टैक्सेस भी चालू रहेंगे। तो इससे क्या हो रहा है कि जो वाकई में जो टारगेट है ना कि टैक्सेशन रिड्यूस हो, वो टारगेट हम अचीव नहीं कर पाएंगे। आप देखो कि एनवायरमेंटली अगर देखें तो फॉसिल फ्यूल वाकई में हमारे लिए घातक साबित हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग देखो, क्लाइमेट चेंज के हिसाब से देखो। पर दूसरी तरफ अगर देखें तो ये जो टैक्सेशन लगा रहा है, सरकार के द्वारा लगाए जाते हैं टैक्सेस अलग अलग, उन टैक्सेस से रेवेन्यू का भी तो कलेक्शन हो रहा है ना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए भी तो काम कर रही है ना सरकार उसी से। तो ये दोनों चीज़ें भी कहीं ना कहीं ये जो हैवी टैक्सेशन का जो रिजीम है इसको कंटिन्यू करने के लिए सरकार को कंपेल करते हैं कि हाँ फॉसिल फ्यूल का कम से कम यूज़ हो तो इसको महंगा कर दो। दूसरा, सरकार को इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट भी करना है तो उसके लिए पैसे की जो ज़रूरत है वो पूरी कैसे हो, बोले टैक्सेशन को कंटिन्यू रखो। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है क्या, ये जो क्रूड ऑयल, ये जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है, इनके ऊपर टैक्सेशन को लगातार बनाया जाए, क्योंकि अभी हमारे यहाँ पर ज़रूरत किस चीज़ की है, कैपिटल इंफ्रास्ट्रक्चर, कैपिटल डेवलपमेंट की, कैपिटल इन्वेस्टमेंट की।
तो ये जो प्रोडक्ट्स हैं, इन प्रोडक्ट पे बहुत सारे टैक्सेस लगाए जाते हैं, जैसे कि वैल्यू एडेड टैक्स की बात करो, एक्साइज ड्यूटी, स्टोरेज लेवी, इसके अलावा security levy, environmental taxes, carbon tax का नाम आपने सुना होगा कि जब क्रूड ऑयल की डिमांड बहुत कम हो गई थी तो सरकार, मतलब क्रूड ऑयल की प्राइसेस कम थी 2020 अगस्त से पहले बहुत कम चली गई थी, ठीक है। जब रशिया और सऊदी अरबिया के बीच में जो एक लड़ाई चल पड़ी थी कि भाई प्रोडक्शन को हम कम नहीं करेंगे, तो प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा था और डिमांड थी कम, डिमांड के कंपैरिजन में प्रोडक्शन ज़्यादा कर दिया था, कहने का मतलब। तो उसके चलते क्या होने लग गया था कि प्राइस बहुत ज़्यादा डाउन चली गई थी। तब सरकार ने कार्बन टैक्स का नाम लेकर के इस पेट्रोल पे और डीजल पे बहुत टैक्स बढ़ा दिया था, ठीक है, कि बोला कि कैसे भी करके हम एनवायरनमेंट फ्रेंडली रिजीम क्रिएट करना चाहते हैं। ओके, तो वही चीज़ यहाँ पर बताई जा रही है कि अलग-अलग टैक्सेस यहाँ पे सरकार लगाती है। अगर हम यूरोपियन यूनियन की अगर बात करें तो इस तरीके के टैक्सेस वहाँ पर पेट्रोल और डीजल वाला जो सेगमेंट है उस पर 45% से 60% तक अप्लाई किया जाता है। कनाडा में आप देखोगे एक तो जीएसटी लगता है और जीएसटी के अलावा प्लस में 25% से लेकर के 25 से 30% पर लीटर टैक्सेशन और लगाया जाता है। तो एडिशनल केवल यूएसए ही वर्ल्ड में इकलौता ऐसा कंट्री है जहां पर जो क्रू, ये जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट है ना, पेट्रोल और डीजल, इन पे केवल 15% टैक्स अप्लाई किया जाता है। जीएसटी रिजीम की जब बात की न करें ना, तो जब यूपीए गवर्नमेंट थी, मनमोहन सिंह सरकार थी, उस टाइम पर 115वां जब कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तौर अमेंडमेंट बिल इंट्रोड्यूस किया गया था, तो उसमें ये जितने भी प्रोडक्ट हैं जिनमें इंपॉर्टेंटली आ गए, एक तो पेट्रोलियम क्रूड, एक हो गया high speed diesel, petrol, natural gas, aviation turbine fuel ATF जिसको बोलते हैं, जो प्लेन्स में यूज़ होता है, इसके अलावा अल्कोहल, लिकर ह्यूमन कंजम्पशन के लिए, इनको जीएसटी एम्बिट से बाहर रखा गया था। फिर उसके बाद में ये बिल तो हो गया था कैंसिल, पास ही नहीं हो पाया था। फिर बाद में 2014 में 122वां कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल जब इंट्रोड्यूस किया गया, तब जीएसटी के अंडर में इन सभी चीज़ों को डाला और ये कह दिया कि जब जीएसटी काउंसिल को ठीक लगेगा उस टाइम पे जीएसटी काउंसिल अपना एक ऑर्डर डिक्लेयर कर देगी और डिक्लेरेशन की बेसिस पे फिर बाद में फाइनलाइज हो जाएगा कि पेट्रोलियम, अल्कोहल, ये सारे जो प्रोडक्ट जो हमने यहाँ पे देखे, ये सारे के सारे अब जीएसटी रिजीम में आ जाएंगे। तो ये जो चीज़ है ना, इस चीज़ को फाइनलाइज करने का जो मेन फाइनल डिसीजन जो होगा ना, वो देखो रहेगा जीएसटी काउंसिल का। और जीएसटी काउंसिल की कॉम्पोजिशन के बारे में आप डिटेल गेन करोगे प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि प्रीलिम्स में क्वेश्चन आ जाए।
तो आप ओवरऑल आप देखोगे तो स्टेट्स को अभी भी क्या है, 25 से 30% रेवेन्यू है ना, ये लगभग लगभग इन पेट्रोल और डीजल से मिल जाती है। क्योंकि एक तो क्या है प्रॉब्लम कि जो जब जीएसटी इंप्लीमेंट हुआ था ना, तो इसमें क्या प्रॉब्लम थी कि सारा का सारा जो डिसीजन है वो जीएसटी काउंसिल लेगी, तो एक एक स्टेट की अपनी ऑटोनॉमी वह कहीं ना कहीं बहुत हद तक रिड्यूस हो गई। तो इसके चलते स्टेट्स को सिक्योरिटी के लिए ये गुड्स छोड़े थे कि हाँ ठीक है, आप पेट्रोलियम, अल्कोहल, इलेक्ट्रिसिटी, ये कुछ आपके खुद के प्रोडक्ट्स हैं, आप इनके ऊपर अपने हिसाब से टैक्स रिजीम को कंटिन्यू रखो। जीएसटी तब अप्लाई किया जाएगा जब स्टेट्स राजी हो जाएंगे। पर अभी तक भी क्या है, कई बार एलिगेशंस भी लगते रहते हैं ना कि स्टेट्स को जीएसटी का जो शेयर मिलना चाहिए वो शेयर नहीं मिल रहा। ऐसे हमने आर्टिकल्स प्रीवियसली बहुत डिस्कस किए हैं। तो स्टेट्स अभी इस चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा रिलेक्टेंट हैं कि जीएसटी के अंडर में पेट्रोलियम को, अल्कोहल को इनको डाला जाए, क्योंकि फिर बाद में वहाँ पर सारी चीज़ें डिसाइड करने के लिए एक काउंसिल हो जाएगी और उस काउंसिल का फिर बाद में डिसीजन जो भी होगा वो हर एक स्टेट को मानना पड़ेगा। तो ऐसे में चलते अभी तो कोई चांसेस बनते हैं नहीं। इसके अलावा जो सेंट्रल जीएसटी है या स्टेट जीएसटी है, एक सेकेंड, या फिर इंटीग्रेटेड जो जीएसटी होता है, ये तीन कैटेगरी में जीएसटी डिवाइडेड है। बोले इनमें अगर आप कंसिडर करना चाहो तो काउंसिल जब रिकमेंड करेगी तब जाके ये चीज़ अप्लाई होगी। तो ये है 122वां बिल इंट्रोड्यूस हुआ था 2014 में, और फिर 101वां जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट भी बन गया था 2017 में, ठीक है। और 1 जुलाई 2017 से आपको पता ही है कि जीएसटी इंप्लीमेंट होना शुरू हो चुका है और अभी जीएसटी ही चल रहा है। तो बेसिकली ये बहुत ज़्यादा ट्रिकी इशू है कि कैसे आप इन पेट्रोलियम प्रोडक्ट को जीएसटी के अंडर में लेके आओगे। तो एक तरफ तो सरकार को रेवेन्यू लॉस हो रहा है, तो दूसरी तरफ एनवायरमेंटल लॉसेस की बात करो तो वो भी कहीं ना कहीं तो बढ़ जाएंगे ना अगर सस्ता पेट्रोल हो जाता है। तो अगर हम देखें ओवरऑल, ओवरऑल अगर देखें तो जितने भी प्राइस है पेट्रोल और डीजल की, तो लगभग 28% तो बेस प्राइस के हिसाब से टैक्सेशन ही लग जाता है। तो उसके हिसाब से मतलब जीएसटी में अगर लेकर के आओगे, ठीक है, अगर जीएसटी में लाया जाता है तो 28% टैक्सेशन लगाया जाएगा। 28% टैक्सेशन अगर लगाया जाए तो इससे अमाउंट कितना कलेक्ट हो सकता है कि अराउंड मतलब बेस प्राइस के कंपैरिजन में लगभग पाँच पॉइंट चालीस, अ, रुपये पर लीटर के हिसाब से पेट्रोल पे आएगा और डीजल पे आएगा पाँच पॉइंट पैंतालीस रुपये पर, अ, पर लीटर डीजल के ऊपर आ जाएगा। तो ओवरऑल इसमें जो यील्डिंग होगी, यील्डिंग का मतलब ओवरऑल जो इनकम हो जाएगी सरकार की वो कितनी रिड्यूस हो जाएगी, वो देखो आप कि करंट जो यील्डिंग है, करंट जो पैसा मिल रहा है ना एक लीटर के ऊपर सरकारों को, वो मिलता है बत्तीस पॉइंट नौ ज़ीरो रुपये पर लीटर तो पेट्रोल पे, और डीजल पे मिलता है इकतीस रुपये अस्सी पैसे पर लीटर के हिसाब से डीजल पे। आप देखो कि बत्तीस रुपये से पाँच रुपये पे जाएगी क्या सरकार, इकतीस रुपये से क्या पाँच रुपये पे जाएगी सरकार? तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है क्योंकि यहाँ पर रेवेन्यू लॉस बहुत ज़्यादा हो जाएगा। लगभग लगभग रेवेन्यू लॉस की अगर एस्टिमेशन देखो तो वो पचपन परसेंट तक रिडक्शन हो जाएगा, जो कि सरकार सॉरी मतलब बहुत ज़्यादा लॉस हो जाएगा। इन शॉर्ट आप ये देखो, ये डेटा इतना वो नहीं है, हमने शुरुआत में जो देखा ना वो ही इंपॉर्टेंट है। तो पॉइंट यहाँ पर ये आ जाता है कि सरकार क्यों अपने पॉकेट्स को खाली होने देगी। तो देखो, जब तक वैट या फिर जीएसटी जो भी अप्लाई करती है सरकार अपने हिसाब से, ठीक है, उसके डिफरेंस को कंपनसेट करती रहेगी सरकार, तब तक देखो इनके प्राइसेस बिल्कुल रिड्यूस नहीं होने वाले हैं। क्योंकि हमने देखा ना क्रेडिट और नॉन क्रेडिट वाला ऑप्शन, तो क्रेडिट वाले में तो चलो जीएसटी आप अप्लाई कर दोगे अट्ठाईस परसेंट, पर नॉन क्रेडिट वाला ऑप्शन भी तो बच रहा है ना। उस नॉन क्रेडिट वाले ऑप्शन में फिर बाद में सरकार क्या अप्लाई करेगी, दूसरे जो टैक्सेज हैं जो बचे हुए हैं, एक्साइज ड्यूटी हो गई, वैल्यू एडेड टैक्स हो गया वो। तो यहाँ पर जीएसटी एम्बिट में लाने के बावजूद भी अभी क्रूड ऑयल या फिर पेट्रोलियम प्रोडक्ट की प्राइस डाउन होना मुश्किल है। सरकारों को अपनी जो, जो भी प्राइस, जो भी टैक्सेशन रेट है ना, उसको रिड्यूस करने की ज़रूरत है। तो ओवरऑल अगर आप लॉसेस की बात करो तो तीन लाख करोड़ रुपए का लॉस पेट्रोल पे और लगभग सवा लाख करोड़ रुपए का डीजल पे सेंटर और स्टेट अगर लॉस क्या देख पाएंगे इतना, और वो भी आज के टाइम पे, वो एक बहुत बड़ा सवाल है। तो ऑप्शन क्या है, केवल और केवल सरकारों को अपने रेवेन्यू कट के ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, तब जाकर के ये काम होगा। नहीं जीएसटी के अंडर में लाना ही केवल एक सॉल्यूशन नहीं है। आगे चलते हैं। अच्छा, एक चीज़ बताना भूल गया, ये वाला आर्टिकल आप जीएस पेपर थ्री से ही कनेक्ट कर सकते हो क्योंकि सारी इकोनॉमी से रिलेटेड चीज़ है। ओके, नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है home and the world. Article लिखा है नीथा एन के द्वारा। देखो, चार स्टेट्स और यूटीज़ में अभी इलेक्शन हो रहे हैं, चार तो स्टेट्स में और एक यूटी में इलेक्शन हो रहे हैं। तो वहाँ पर एक चीज़ बड़ी अच्छी निकल के आ रही है कि अ, जो होम वर्कर्स हैं उनको पेमेंट दिया जाए। मतलब जो हाउस वाइफ्स हैं या फिर जो भी फीमेल घर पे काम कर रही हैं उनको सैलरी या उनके वेजेस फिक्स करने चाहिए। कई स्टेट्स में बोला जा रहा है कि पेंशन दी जाएगी, और ये शुरुआत की थी जो मलयालम एक्टर है और बॉलीवुड में भी उन्होंने मूवीज़ बनाई हुई है और अभी फ़िलहाल वो केरला की पॉलिटिक्स में एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कमल हसन। उन्होंने ये बात शुरू की कि हाउस वर्क को फिगर आउट करना और उनको पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा रिकॉग्नाइज करवा करके उनको टाइम पे उनकी सैलरी एक वेजेस जो है वो टाइम पे मिलते रहे। बोला ये एक इकोनॉमिकल रिकॉग्निशन उनका होना ज़रूरी है। तो बेसिकली जो बर्डन है हाउस वर्क का वो वुमेन पे है, इसको रिकॉग्नाइज करने की ज़रूरत है और इसी को रिकॉग्नाइज कर किया अभी जा रहा है। बट आप देखो कि क्या वुमेन की प्रोग्रेस के लिए रिकॉग्निशन ही एनफ है कि हाँ हमें दिख क्या रहा है, केवल सिम्टम्स पे ध्यान देना ही सही है या फिर रूट कॉज पर भी हमें ध्यान देना पड़ेगा। देखो बेसिकली अगर देखें लॉकडाउन के टाइम पे सभी फैमिलीज़ में लगभग होम बाउंड हो गई थी, सब लोग घरों के अंदर पैक हो गए थे। तो जब खाना बाहर खाने की बात थी तो वो हो गया कैंसिल, तो सारा बर्डन आ गया क्या घर पे, घर पे काम बहुत ज़्यादा बढ़ गए। पर हाँ, ये चीज़ भी देखी गई है ना कि काम बढ़ गए तो वहाँ पर मैन ने भी पार्टिसिपेट किया, जो कि हाउस वर्क में यूजुअली पार्टिसिपेट करते हुए दिखाई नहीं देते हैं। तो जो मिथ है ना कि हाउस वर्क जो है वो केवल और केवल वुमेन ही कर सकती है, या फिर ये कि हाउस वर्क जो है वो बहुत ही आसान है, ये मिथ कहीं ना कहीं टूट गया। मिडिल क्लास फैमिलीज़ के लिए अलग तरीके की मुश्किलें थीं तो पुअर क्लास फैमिलीज़ के लिए अलग मुश्किलें थी। मिडिल क्लास फैमिलीज़ के लिए खाना पकाना, वो भी प्योर एकदम हाइजीनिक वे में, या फिर बच्चों के ध्यान रखना, क्योंकि स्कूल्स भी तो बंद हो गई थी ना। दूसरा, जो एल्डरली लोग हैं या फिर जो बीमार लोग हैं उनको हॉस्पिटल की हॉस्पिटल एक्सेसिबिलिटी ना इंश्योर होने के चलते फिर उनका ध्यान रखना, और जो बच्चे हैं उनको घर पे ही जो ऑनलाइन स्कूलिंग चल रही थी उस पर, तो ओवरऑल जो वर्कलोड था घर का, होम वर्कलोड था, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। दूसरी तरफ पुअर फैमिलीज़ की बात करें तो उनके तो केवल एक ही एक चीज़ दिमाग में रही कि कैसे भी करके हम दो वक्त की रोटी तो एटलीस्ट हमारे घर वालों को दे दें। तो अलग-अलग तरीके का सिनेरियो दोनों तरफ की क्लासेस में देखने को मिला। तो हाउस वर्क को एक्नॉलेज करना पॉलिटिकल पार्टीज़ के द्वारा, ये देखो बहुत ही ज़्यादा वेलकमिंग रियलाइजेशन है कि चलो कम से कम ध्यान तो देना शुरू किया। पर वुमेन का जो कंट्रीब्यूशन है ना हाउस वर्क में, इसको थोड़ा सा और ज़्यादा डाइवर्सिफाइड मैनर में एक्सपोज करने की ज़रूरत है, क्योंकि सोसाइटी में अभी भी इसमें इस चीज़ को फॉर ग्रांटेड लिया जाता है। और दूसरी तरफ अगर हम देखें तो जो एक अपैथी देखी गई थी अभी तक और देखी जा भी रही है क्या कि हाउस वर्क को तो आप रिकॉग्नाइज कर रहे हो, दैट्स ओके, बट दूसरी तरफ आप देखो ना वुमेन एम्प्लॉयमेंट का क्या स्टेटस है। वर्क फोर्स पार्टिसिपेशन की बात करें कि जो लोग काम करना चाहते हैं और उनमें से कितने लोगों को काम मिल रहा है, वो होती है वर्कफोर्स, ठीक है। तो आप देखो कि वुमेन का पार्टिसिपेशन कितना रिड्यूस है। नॉर्मली हम नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में देखें ना तो वुमेन एम्प्लॉयमेंट की बात करें तो पार्टिसिपेशन रेट कितना है, टोटल वुमेन जो काम करना चाहती है उनका केवल 11%, समझ रहे हो। और दूसरी तरफ मेल काउंटर पार्ट का कंट्रीब्यूशन कितना है एम्प्लॉयमेंट में, टोटल जो मेल हैं जो जॉब करना चाहते हैं उनमें 71% जॉब कर रहे हैं। तो इसके कंपैरिजन में कितनी ज़्यादा इनइक्वालिटी है। तो एक तो वुमेन एम्प्लॉयमेंट पार्टिसिपेशन को इंक्रीज करने की ज़रूरत है, सरकार इस पर ध्यान बिल्कुल भी नहीं दे रही है, पॉलिटिकल पार्टीज इस पर ध्यान बहुत कम दे रही हैं। दूसरी तरफ जैसे ही लॉकडाउन लगा और ये अब के हाल करंट जो आए हैं जिसमें सी एम आई ई का डेटा है, उसमें अर्बन एरियाज में तो अनएम्प्लॉयमेंट या फिर एम्प्लॉयमेंट रेट अगर देखोगे ना, केवल एम्प्लॉयमेंट रेट ऑफ वुमेन वो 6.9% ही है। तो आप देखो कितना मुश्किल है। अच्छा, वुमेन वर्कर जो काम कर रही है उनको आप वॉलंटियर वर्कर्स बोल देते हो, जैसे कि आशा, आंगनबाड़ी वॉलंटियर्स या दूसरी स्कीम्स में जो काम कर रही हैं वुमेन, उनको आप वॉलंटियर बोल करके उनको जो लेबर राइट्स मिलने चाहिए, उनको जो फ़ायदे मिलने चाहिए सरकारी स्कीमों के, वो फ़ायदे नहीं मिलते हैं। तो कहीं ना कहीं इसको भी तो रिकग्नाइज़ करने की ज़रूरत है ना कि एम्प्लॉयमेंट रेट भी बढ़े औरतों की। पेड डोमेस्टिक वर्कर्स की अगर बात करें तो देखो इस सेक्टर ने तो बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना किया है और हमेशा से करता रहा है कि जो लोग भी जैसे आपके मतलब कोई नौकर बन के काम करे किसी के घर में, एक तो उनको किस तरीके का बिहेवियर का फेस करना पड़ता है, दूसरा उनका जो पेमेंट होता है वो कितना, अच्छा एक मेल के कंपैरिजन में फीमेल को कितना जो सैलरी मिलती है वो आप देखो कितना ज़्यादा गैप देखने को मिलता है। जो पीरियडिक लेबर फोर्स सर्वे 2018-19 की बात करें तो उसके हिसाब से फीमेल वर्कर्स को रेगुलर वेजेस में, मतलब दोनों सेम काम कर रहे हैं मेल और फीमेल, वहाँ पर फीमेल्स को कम सैलरी कम वेजेस मिल रहे हैं। तो जब तक अगर अट्रैक्टिव वेजेस नहीं मिलेंगे तो फिर जो औरतें विलिंग है वो काम करने के लिए क्यों जाएंगी। दूसरी तरफ आप देखो कि जो एक फैमिली में कोई एक औरत है, एक फीमेल है, वो वो ही होम मेकर है, मतलब वो ही घर को संभाल रही है और वो ही प्राइमरी ब्रेड, ब्रेड विनर है, मतलब कि घर की जो बेसिक रोटी की नीड है ना वो भी पूरा करने के लिए उस औरत को ही घर से बाहर जाके काम करना पड़ता है और फिर घर पे आके भी उसको उतना ही काम करना पड़ता है। तो ऐसे में आप उनकी अगर प्रॉपर सैलरी प्रॉपर वेजेज ही नहीं डिसाइड करोगे तो फिर ये हाउस वर्क को रिकॉग्नाइज करना तो थोड़ा दूर की बात हो गई। वेलकमिंग स्टेप तो है, पर इसका मतलब ये नहीं है कि आप और चीज़ों को इग्नोर करो, क्योंकि पेड वर्क है ना उसमें इक्वल ट्रीटमेंट मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। देखो ये डिस्क्रिमिनेटरी टेंडेंसीज है ना लेबर मार्केट में जो भी चल रही है मेल और फीमेल को लेकर के, तो वहाँ पर थोड़ा सा ये डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म होने की ज़रूरत है, एक अटेंशन इनको भी मिलनी चाहिए। तो ये करंट इंडिफरेंस है ना, जो इग्नोरेंस देखने को मिल रही है वुमेन एम्प्लॉयमेंट को लेकर के, इस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, क्योंकि हमारी इकोनॉमी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो 50% पॉपुलेशन तो जॉब में पार्टिसिपेट कर ही नहीं रही है, बहुत कम पार्टिसिपेट कर रही है, मतलब 50% मेल 50% फीमेल, वैसे है नहीं एग्जैक्टली ये रेशो, पर 50% पॉपुलेशन अगर आपकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट ही नहीं करेगी तो कैसे इकोनॉमी आगे बढ़ेगी। आप देखो कि फ्लेक्सिबल, फ्लेक्सिबिलिटी बहुत देखने को मिलती है कि एक तो सस्ता लेबर चाहिए एम्प्लॉयर को और दूसरा कि मन में आए तब उनको फायर कर सके, निकाल सके। तो ऐसे में सरकार को रिकग्नाइज़ करना चाहिए कि जो भी डोमेस्टिक वर्कर्स हैं उनके ऊपर ज़्यादा कोई परेशानी का कारण ना बने। अब यहाँ पर राइटर सवाल उठाती हैं कि मान लो कि जो, अ, घर पे बैठ घर पे जो काम करती हैं औरतें, उनको आपने हाउस वर्क के लिए पेमेंट दिलाने की बात कर दी, तो ये पेमेंट दिलाने की बात कौन कर रहा है, या पेंशन देने की जो बात की जा रही है वो कौन कर रहा है? स्टेट, मतलब सरकार करेगी ये काम। तो आप तो यहाँ पर जो एम्प्लॉयर है जो काम देता है उसको आपने और फ्री कर दिया यहाँ पर, तो उसकी तो कोई जिम्मेदारी नहीं बनी फिर। तो यहाँ पर ज़रूरत क्या है कि एम्प्लॉयर को बाउंड किया जाए कि जो नौकरी करवा रहा है वो वहाँ पर वेजेस प्रोवाइड करे, क्योंकि स्टेट अगर वेजेस देगा तो एक थोड़ा सा एंगल मैं आपको समझाऊं, स्टेट अगर वेजेस देगा तो स्टेट के पॉकेट पे बर्डन पड़ेगा, स्टेट के पॉकेट पे बर्डन पड़ेगा तो स्टेट तो टैक्स और बढ़ा देगा, भाई उसको क्या फ़र्क पड़ रहा है सरकार को, सरकार तो पब्लिक के टैक्सेशन के पैसे पे पर चलती है ना, तो सरकार तो टैक्स और लगा देगी। तो ऐसे में जो एम्प्लॉयर्स हैं उन पर कहीं ना कहीं लगाम लगानी भी ज़रूरी है, उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़रूर फिक्स होनी चाहिए, ठीक है, तब जा कर के प्रॉपरली काम हो पाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आज के Discussion में इतने ही थे आर्टिकल जो हमने डिटेल में देख लिए, और एक बार रीड आउट आप कर लेना। अच्छा, इस आर्टिकल को आप जीएस पेपर 3 बताना ही भूल गया मैं, जीएस पेपर 3 के साथ कनेक्ट कर सकते हो इकोनॉमी में, और दूसरा आप एम्प्लॉयमेंट वाला जो ऑप्शन है उसमें, और एक जीएस पेपर 1 में भी आप कनेक्ट कर सकते हो वुमेन एम्पावरमेंट वाले टॉपिक से, ठीक है। तो Discussion यही खत्म है, थैंक यू वेरी मच।